आपको बताया था कि आज हम आपको ऐसी कता सुनाएंगे कि अपने भक्त के लिए भगवान सिभ ने काल को भी मार दिया क्या कर दिया काल को भी मार दिया कल का था न तो आज आप ध्यान से सुनो भगवान अपने भक्त के लिए क्या नहीं कर सकते एक दिन आपने कता सुनी थी मार कंडे रिशी की अल्प आयू मार कंडे को अमर कर दिया चिर्जी भी कर दिया आपने सुनी पर और आज हम एक स्वेत मुनी की कता सुना रहे है भगवान क्या नहीं करते लोग कहते भगवान नहीं को यह नहीं दिया यह नहीं दिया रहे भगवान तो देने को तैयार बेटे तुम लेने के योग हो क्या तुम्हारी पात्तरता है क्या तुम्में वो पात्रता आ नीचे जब तुम्में वो पात्रता आ जाएगी तो भगवान अपना पद भी तुझे दे देते स्वेत मुनी ने महादेव की भक्ती से मृत्यु को भी जीत लिया था अतेव परमेश्च्वर महादेव सिवजी के प्रति आप लोग भक्ति परायन हो समाप्त आयूवाले समाप्त आयूवाले मतलब जिनका समय समाप्त हो चुका था मृत्यू के कगार पड़ थे वो स्वेत मुनि स्वेत नामक एक स्री युक्त मुनि गिर की गुफा में सिवारादना में रत थे यह जो सिवारादना हम यह कर रहे हैं सिवकता यहां जो हम कर रहे हैं सिर्फ बुद्धी जीव ही इसका जो बुद्धी जीवी हैं वही इसका मोल और मैत तू समझ पाएंगे हर किसी के बस में इसको समझना नहीं है हमारे प्रजमें कहते हैं मानो तो देव नाय तो पत्थर जो मानते हैं ये सिवारादना उनी के घर में जाके असर करेगी जिने अपनी आत्मा पर भरुसा है जिने परमात्मा पर भरुसा है जिने सिव पर भरुसा है जिनने सनातन पर वरुसा है उनके घरों की सुरक्षा ये सिवकता एक हजार परसेंट करे जिनका जीवन समय समाप्त हो चुका था वो रिशी स्वेत मुनी एक गुफा में बिराजमान होकर शिवाराधना में रत थे व्यस्त थे शिवाराधना में मगन थे नमस्ते रुद्र मन्यवे इत्याद रुद्यात्म भक्ति पूर्वक महिश्वर की आराधना करने में लगे हुए थे रुद्र रद्याय इत्याद में वो व्यस्त थे स्वेत मुनी ने उन्हें प्रसंद कर लिया था महादेव को अपने अनुष्ठान से, अपने मंत्रों से, अपने तप से, अपने प्रयास से प्रसंद कर लिया था महादेव को उन्होंने हे विप्रेंद्रो तद्नंतर दुजों में स्रिष्ट स्वेत मुनी जो समाप्त आयू वाले जानकर काल उन्हें ले जाने के लिए पहुँचा काल मुनी के पास पहुँचा और काल ने देखा कि इस मुनी का तो समय समाप्त हो गया है और देखो ये अभी भी कहां भी जी है ये सिप पूजा में मगन है ये से पूजा कर रहा है सन निकट पहुँच काल ने काल ने देखा तरनेत्र शिव का इस्मन करते हो उस रिशी को आराधना करते हो इस रिशी को स्वेत मुनी को देख कर काल कहने लगा अब तुम क्या कर रहे हो ये उनके मन में तो भाव था कि मैं शिव की आराधना कर रहा हूं काल और मृत्यू मेरा क्या बिगाड़ेगी मेरा कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकता ऐसा उसका मन भाव था तो स्वेत मुनी अब तुमारा समय समाप्त हो चुका है काल ने का हे स्वेत अब तुमारा समय समाप्त हो चुका है भगवान विश्णू ब्रह्मा अत्वा जगदीश्वर रुद्र भी अब तुमको मुझसे बचा नहीं सकते तुम्हें कोई नहीं मुझसे बचा सकता भला कौन है जो मेरे द्वारा ग्रास बनाए गई जीव को बचा सका हो मुझसे बचाने में कोई समर्थ नहीं है हे विप्र यह रुद्र पूजा मुझसक्तिमान का क्या कर सकती है जिस किसी को भी ले जाने के लिए में एक बार खड़ा हो गया एक शण में उसे यमपुरी पहुँचा दिया एक शण में शण भर में यम लोग पहुचा देता हूँ हे मुनी क्योंकि तुम समाप्त आयूबाले हो चुके हो अतह तुमें ले जाने के लिए में आया हूँ अब ये सिव पूजनित्याद तुम बंद करो और मेरे साथ चलने की तयारी करो एक सेकंड कलपना करो कि काल तुमारे सामने कड़ा है और तुम से कह रहा है कि तुम भोजन करना बंद करो जल पीना बंद करो है क्या तुम नोकरी पे जा रहे हो चलो सब बंद करो हमारे साथ चलो क्या बीतेगी कलपना करो अभी कितना अच्छा लग रहा है न संसार अभी तो हम हटे कटे हम ऐसे हैं हम ऐसे हैं अभी तो सबकुछ हमारे मुताबिक चल रहा है लेकिन एक दिन अचानक से काल आकर खड़ा हो जाए और कहे your time is finished now ready चलो क्या होगा फिर हमारे बिर्ज में रसिया गाते हैं मैं बीच में बजन नहीं गाए हैं अभी भी नहीं गाऊंगा लेकिन हमारे रसिया कितना अच्छा है बादिन की सुध कर प्राणी जा दिन ले चले ले चले हो जा दिन ले चले ले चले हो जा दिन ले चले ले चले हो वा दिन की सुध कर प्राणी भूले बेटे तब ही तो पाप कर दे हो एक भगवान ही है जो एनिहाव आपकी साहता कर निकले तैयार बेठा है और उस भगवान से आपका हेत नहीं प्रेम नहीं है वही भगवान तुमारा साथ देगा बहुत से लोग तो दुखी हैं हमारा काम नहीं चल रहा है और बहुत से लोग सुखी हैं काम नहीं चल रहा है इसलिए मेरा नाम चल रहा है भगवान का नाम जप रहा हूं मैं मुझे पहले काम से समय नहीं मिलता था अब मेरे ठाकुर ने मुझे भजन करने का मौका दे दिया कितने लोग कुछ है काम करकर के भी बुड़ापे में मर गए और मर गए तो घरवालों ने कह दिया कि हम नहीं जलाने आएंगे तुम अपने आप बेवस्ता कर लो एक बात बताएं समझदार वही है जो दूसरों से सीख ले खुद गलती न करे कि खुद गलती करके सीखोगे तो उतना समय तुमारा वेश्ट हो जाएगा दूसरों की गलती से सीख लो साइद कुछ एक्जामपल ऐसे एक भायाना की एक्जामपल हमारे सामने इसलिए आगे जिन से हम ये सीख लें कि हमारे साथ कोई जाने वाला नहीं है कोई हमारा नहीं है गोविंद नाम इश्मर्ण करो प्रभू का नाम इश्मर्ण करो वही हमारा है बाकी सब मित्या है बुलो रादे रादे उन मुनी ने स्वईत मुनी ने जब काल को देखा काल को देख कर वो बैवीत हो गई उस काल का वो धर्ममिश्त भाया बहे बचन सुनकर मुनी वर स्वेत हारद्र हारद्र क्या कह रहे हैं हारद्र यह कहते कहते लिपट गए भगवान सिव के उस लिंग से भगवान के बिग्रे से लिपट गए सुईत मुनि बिलाप करने लगे अस्रुपुरी तथा ब्याकुल नेत्रों से वेकातर द्रश्टी से सिव लिंग को निहारते हुए अत्यांत ब्यथित चित होकर उस काल से भी कहने लगे हे काल तुम मेरा क्या बिगाड सकते हो देखो कितना विश्वास होगा उस समय भी भगवान सिप पर तुम मेरा क्या बिगाड सकते हो क्योंकि सभी देवताओं को उत्पन करने वाले हमारे स्वामी ब्रस्वधवज संकर रुद्र इस लिंग में विराजमान है तुम मेरा कुछ नहीं विगाड सकते बो रादे रादे मैं तुम से डरने वाला नहीं बिधी का विधान सिवजी के परती अतिसे भक्ती रखने वाले मुझे सदर से मात्माओं का क्या कर सकते हो अतेव महाबाओ आप जिस प्रकार यहां पर आये थे उसी प्रकार यहां से चले जाओ यहां से चले जाओ तुमको खाली हाज जाना पड़ेगा तदनंतर स्वईत मुनी का वैसा बचन सुनकर हाथ में पास धारन की ये तीक्षन डाड़ों वाले भैंकर कालने कुपित होकर सिंग के सदर से गोर गर्जिना करते हुए तथा पास को बार बार फटकारते हुए ऐसे होता न जिसके हाथ में कोई सस्त्र हो बार बार उसे दिखाता है आदी तो मुझ से डर आदे सस्त्र से डर कमजोर आदमी आदमी सस्तर लेके दिखाता है ना बैंक लूट ले जाता है एंड्स आप आथ कड़े कर लो और उसे मोटे मोटे आदमी बैंक में खड़े रहते हैं मोटे मोटे आदमी बैंक में कुर्सी पर बैठे रहते हैं वो छोटा सा वो इतना सा त्यार दिखाते है, hands up, उसको दिखाता है क्यों है वो, उसे वो इसलिए नहीं दिखाता है कि वो गोली मार रहा है तुमें, वो इसलिए दिखाता है जिसे भैब्याप्त कर सके, डरा सके, वो इसलिए वो दिखाता है, तो काल भी बार-बार, उसके वीजा अटमे जो पास था, काल-पास, उसे बार-बार फटकार रहा ہے और फटकारते हुए कहता है तुम्हें मुझसे कोई नहीं बचा सकता लिशी, यमलोग ले जाने के निमित मैंने तुम्हें बांद लिया है उसमें बांद लिया था, पास में मैंने तुम्हें बांध लिया, परन्त तुम्हें देख रहा हूँ कि तुम जिन पर वरुशा करते हो, वो देवादेव मादेव मुझे कहीं दृष्टी गोचर नहीं हो रहे हैं, कहा हैं? जिन महादेव की तुम इतनी आराधना कर रहे थे वो महादेव कहा है मुझे कहीं दृष्टी गोचर नहीं हो रहे मुझे तो लगता नहीं कि वो तुमें बचाने के लिए आएंगे भी तुम योहीं ब्यर्थ उन पर भरुशा करते हो तुमारी वो क्या साहता करेंगे कहां है सेव कहां है तुमारी भक्ती तथा पूजा कहां पूजा का फल कहां है मेरा भै स्वेट अब तुम मेरे द्वारा बांद दिये गए हो हे स्वेट तुमारा महेश्वर रुद्र जो इस लिंग में स्थित है वो है मादेव निच्छेस्ट है फिर तुम उस मैश्वर की पूजा ही क्यों करते हो देखो हमारे घरों में भी जब कोई तकलीफ हो किसी भक्त के यहां वो भक्ती हम लोग करते हो और थोड़ी सी तकलीफ आ जाए तो घरवाले सबसे पहले ताना क्या देते हैं अब कहा है तुमारा भगवान कहां गया है तुमारा भगवान यह भक्तों को बहुत सुनना पड़ता है अगर तुमारा भगवान था तो ऐसा क्यों हुआ तुमारा भगवान अगर सच्चा है तो भगवान ने आके ऐसा किया क्यों नहीं अच्छे क्या उस लेविल का हमारा भरूसा भी है जिसके सामने काल खड़ा हो और काल ने जिसे पास में बांध लिया हो उसके बाद भी कहता हो कि मेरा सिव मेरी रक्षिया करेगा इतना द्रण विश्वास जिसमें हो और वो कह रहा है तुमारा सिव कहा है चेतना हीन है जैसे ये पत्तर है वैसे तुमारा सिव दिखाई नहीं पड़ता कहा है तत्पश्यात मुनी के प्राण हरने के निमित आय हुए काल का संगार करने के लिए काम देव के सत्रू दक्ष यग के विद्ध्वन्सक तथा त्नेत्र धारी सदासिव महादेव संकर अपने नंदी गनेश्वर और परवती सहत मुश्कुराते हुए सिग्रता पूर्वक सिव लिंग से ही साक्षात प्रगट हो गए बोलो संकर भगवान की नमा पार्वती पत्वे हारा हारा महादेव भगवान भोलेना त्मा पार्वती के संग नंदी के साइथ उस लिंग में से ही प्रगट हो गए सिव लिंग में से प्रगट हो गए हे ब्रामणों हे रिशियों जब काल ने जब काल ने भगवान सिव का दर्शन किया सिव जी को देखते ही उसी इक्षन भै के कारण वह बलवान काल स्वेत मुनी के पास ही सीगर गिर पड़ा अब निश्प्राण हो गया भगवान ने कुछ नहीं का भॉलेनात ने तरसुल नहीं उठाया भगवान ने डमरू भी नहीं बजाया बोले नात निमा कुछ किया ही नहीं सिर्फ भगवान को उस लिंग में से प्रगट होते ही देखकर वो काल मुनी के ही पास में सुनके चरणों की तरफ ही गिर पड़ा और निस्प्रांड हो गया ऐसा लगता है जैसे भोले नात को देखते ही उसे हाट अटेक आ गया हो आई गया होगा हाट अब हाट अटेक नहीं आता तो निस्प्रांड कैसे होता वहीं पर मूर्चितों के गिर पड़ा उसके प्रांड निकल गए काल का अंत करने वाले सिवजी को देखकर जोड से चिलाया उत्तम विप्रो मृत प्राय उसकाल की सिवजी ने अपने कृप कृपा लोग से जीवन का प्रदान कैसे उनको जीवन काल को दुबारा दिया वो भी सुनो जब वो निस्प्रांड हो गया तो उस समय तत्पस्याद सिलाद के पुत्र तथा सिवजी के अनुचर गनेश्वर नंदी जी के काल को मरा हुआ देकर अत्यन तविश्मित हुए और उन्होंने अविनासी महेश्वर सिव को प्रणाम कर उन से कहा कि यह अल्पबुद्धी काल मर चुका है अब आप इस काल को और मुनी दोनों पर अनुग्रे कीजिए अब केले मुनी को इमत बचाईए काल को भी बचाईए काल को इनी बचाईए मुनी को भी बचाईए आपकी कृपासे ही यह दोनों जीवित होएंगे तत्पश्याद स्रमण शनभर में ही मरत होकर प्रतवी पर गिरे काल को देखकर उसके तथा दुझ स्रेश्ट स्वेट दोनों को उपर अनुग्रे करके भगवान संकर तत्काल वहां से अंतर ध्यान होगे उसी सिविलिंग में प्रविस करके बोलो संकर भगवान की